नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar के सरकारी कर्मियों के प्रमोशन मामले में सरकार ने शुरू की समीक्षा। कम ration मिलने पर तुरंत करें इस नंबर पर शिकायत। Bihar झेल रहा है Jammu से भी ज्यादा सर्दी का सितम। रेलवे भर्ती बोर्ड ने चौदह प्रश्नों का दिया जवाब। Bihar Emporium का हुआ उद्घाटन। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar के सरकारी कर्मियों के प्रमोशन मामले में सरकार ने शुरू की समीक्षा। Bihar के सरकारी कर्मियों की प्रमोशन से जुड़े मामले में सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा निर्णय लिया है, जिसके तहत अब सभी वर्ग के सरकारी कर्मियों में प्रोन्नति को लेकर नई उम्मीद जग गई है। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जैसे ही इसको लेकर आदेश जारी किया गया, उसके बाद ही सरकार के स्तर पर इसका अध्ययन शुरू हो गया है। सामान्य प्रशासन विभाग ने इससे जुड़े सभी पहलुओं पर समीक्षा शुरू कर दी है। सामान्य प्रशासन विभाग की माने तो फैसले का अध्ययन किया जा रहा है। मुख्य सचिव आमिर सुबहानी ने बताया कि कोर्ट के फैसले की समीक्षा की जा रही है। इसके बाद फैसले को ध्यान में रखते हुए आगे की कार्रवाई की जाएगी। फैसले के बाद सभी कर्मचारी संगठन ने रुके हुई प्रोन्नति को फिर से शुरू करने की मांग की है, जिसकी जानकारी Bihar सचिवालय सेवा संघ के अध्यक्ष विनोद कुमार ने दी है। कम ration मिलने पर तुरंत करें इस नंबर पर शिकायत। ration कार्ड एक ऐसा दस्तावेज है जिसके जरिए आपको सस्ते में ration मिल जाता है, लेकिन अक्सर ऐसा देखने को मिला है कि ration कार्ड धारकों को डीलर ration देने में आनाकानी करते हैं। ऐसी स्थिति में आपके पास जो मिला उतने में संतोष करने के अलावा कोई अन्य विकल्प नहीं होता। लेकिन अब अगर आपको डीलर कम ration देता है तो उसकी शिकायत आप तुरंत कर सकते हैं। केंद्र सरकार की तरफ से राज्य के हिसाब से हेल्पलाइन नंबर जारी की गई है। आप इन नंबरों पर कॉल करके डीलर के खिलाफ अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। Bihar के लोग एक आठ शून्य शून्य तीन चार पांच छह एक नौ चार पर कॉल करके ration कार्ड से जुड़ी कोई भी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। Bihar झेल रहा है Jammu से ज्यादा सर्दी का सितम। Bihar में ठंड का प्रकोप लगातार बढ़ता दिखाई दे रहा है। पश्चिम उत्तर प्रदेश में आ रही सर्द पछुआ हवाओं के कहर से Bihar कड़ाके की ठंड का सामना कर रहा है। राज्य के कई जिलों में ठंड का प्रभाव काफी ज्यादा है और Jammu से भी ज्यादा सर्दी वहां पर महसूस हो रही है। रविवार सुबह भी Patna सहित सूबे के करीब एक दर्जन जिलों में न्यूनतम पारा 10 डिग्री सेल्सियस से कम रिकॉर्ड किया गया। वहीं पिछले 24 घंटे में शनिवार को बांका राज्य का सबसे ठंडा जिला रहा, जहां न्यूनतम तापमान 6.1 डिग्री दर्ज किया गया। इसके अलावा गया, शेखपुरा, गोपालगंज, नवादा, पूसा, सबौर और खगड़िया का न्यूनतम तापमान भी सात डिग्री से कम रहा। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार राज्य में अगले दो दिनों तक शीतलहर और कनकनी का कहर बरपता रहेगा। एक फरवरी को पारा कुछ ऊपर चढ़ेगा। साथ ही तेज धूप खिलने के कारण दोपहर के समय मौसम खुशगवार हो सकता है। डेटा एंट्री ऑपरेटर के हड़ताल का दिखा असर। डेटा एंट्री कर्मियों के हड़ताल का असर Patna जिले के निबंधन कार्यालय पर साफ तौर पर देखने को मिल रहा है। बीते दिन की ही बात करें तो Patna सदर के अलावा दानापुर, फुलवारी, बाढ़, विक्रम, मसौढ़ी और Patna सिटी सहित कुल सात निबंधन कार्यालय में कोई संपत्ति रजिस्ट्री नहीं हुई थी। खबरों की माने तो सभी कार्यालय को मिलाकर के करीब चार सौ पचास रजिस्ट्री नहीं हो पाई है। इसके कारण निबंधन कार्यालय को करीब पांच करोड़ का राजस्व नहीं मिला। साथ ही सात जिले में करीब बयालीस डाटा एंट्री कर्मचारी काम पर नहीं आए थे, जिसके कारण Patna सदर में सिर्फ 60 के लगभग संपत्ति मसलन जमीन और मकान की रजिस्ट्री नहीं हो पाई। रेलवे भर्ती बोर्ड ने 14 प्रश्नों का दिया जवाब। रेलवे भर्ती बोर्ड ने एनटीपीसी परीक्षा के अभ्यर्थियों को परीक्षा संचालन और प्रक्रिया से जुड़ी उनकी आशंकाओं से जुड़े प्रश्नों का जवाब दिया है, जो कि वेबसाइट पर अपलोड कर दी गई है। इस दौरान RRB ने अभ्यर्थियों को बताया कि 2018 से अब तक दो लाख तिरासी हजार सात सौ सैंतालीस रिक्तियों को अधिसूचित किया गया है। इसमें एक दशमलव तीन दो लाख लोगों को नौकरी दी गई है। बाकी की नियुक्ति के लिए प्रक्रिया चल रही है। कोविड के खतरे के बावजूद चार करोड़ अभ्यर्थियों को साढ़े तीन वर्षों में कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आयोजित की गई। अभ्यर्थियों के प्रमुख प्रश्न और उसके जवाब निम्न है। इसके साथ ही रेलवे ने यह भी बताया कि गैर तकनीकी लोकप्रिय श्रेणियों के लिए RRB के 2015 मैनुअल के अनुसार व्यक्ति के 10 गुना का दूसरा स्थान पर परीक्षा लेने के लिए चयनित किया जाता है और ये इतने अभ्यर्थी होते हैं जिसमें से आसानी से मेधा के अनुसार फाइनल नियुक्ति की जा सके। Bihar के Aditya और UP की Gauri को 9 लाख का मिला पैकेज। Bihar के कई छात्रों को अब तक लाखों करोड़ों का पैकेज मिल चुका है। इसी कड़ी में ट्रिपल IT से छात्र Aditya रंजन और Gauri द्विवेदी को भी शनिवार को एनएसएल कंपनी में 9 लाख के पैकेज के लिए चयनित किया गया है। कंपनी की तरफ से लिखित परीक्षा का आयोजन किया गया था, जिसमें 24 छात्रों का चुनाव हुआ था। इसके बाद ही दो राउंड का तकनीकी इंटरव्यू राउंड हुआ, जिसमें केवल दो छात्र का चयन हो पाया। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, Aditya रंजन मुजफ्फरपुर के रहने वाले हैं। वो मेकाट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के छात्र हैं, जबकि Gauri उत्तर प्रदेश के फतेहपुर की रहने वाली है। वो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंजीनियरिंग की छात्रा है। राजधानी Patna में बन रहा है अक्षय ऊर्जा भवन। आने वाले समय में नवीकरणीय यानी कि अक्षय ऊर्जा के सभी स्वरूपों का दीदार Patna में एक ही जगह पर कर पाना संभव हो सकेगा। इतना ही नहीं, लोग ये भी अब जान सकेंगे कि अक्षय ऊर्जा का कौन सा स्रोत किस तरह से काम करता है और उस क्षेत्र में किस तरह की संभावनाएं हैं। इसके साथ ही Patna वासी अब आसानी से आधुनिक अनुसंधान के बारे में भी जानकारी ले सकेंगे। एनर्जी कंजर्वेशन कोड के बारे में आप अपना ज्ञान भी बढ़ा सकेंगे, क्योंकि राजधानी के बोर्ड कॉलोनी इलाके में एक अक्षय ऊर्जा भवन का निर्माण कराया जा रहा है। केंद्र सरकार की इस योजना का क्रियान्वयन राज्य सरकार की तरफ से किया जा रहा है। जानकारों की माने तो अक्षय ऊर्जा भवन इस मायने में भी आकर्षण का केंद्र होगा कि यहाँ नए एनर्जी कंजर्वेशन कोड के बारे में बताया जाएगा। भवन पूरी तरह से ग्रीन बिल्डिंग कॉन्सेप्ट पर बनेगा। Bihar Emporium का हुआ उद्घाटन। Bihar में अब ग्रामीण क्षेत्र में रह रहे बुनकरों और हथकरघा चलाने वाले लोगों के द्वारा जो सामान बनाया जाता है उसकी बिक्री होने वाली है। इसको लेकर बीते दिन ही Bihar की राजधानी Patna के मौर्य लोक कॉम्प्लेक्स में उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन ने Bihar Emporium शोरूम का उद्घाटन कर दिया। इस दौरान उन्होंने बताया कि वो इसे शुरू से ही इस तरह के बड़े मार्केट को खड़ा करना चाहते थे, अब इसकी शुरुआत हुई है। इसके साथ ही मंत्री शाहनवाज हुसैन ने इस दौरान साफ कहा है कि हम बुनकरों को मार्केट उपलब्ध करा रहे हैं। Bihar में Nitish kumar जी के नेतृत्व में हर तरफ नयापन आ रहा है। जहां बड़े बड़े उद्योग लग रहे हैं, वहां साथ में बुनकरों का, हैंडीक्राफ्ट का, इन सब की भी चिंता हमारी सरकार कर रही है। Bihar Emporium से बुनकरों को बड़ा मार्केट मिलेगा। उम्मीद है कि केंद्र सरकार का जो आम बजट होगा, निश्चित तौर पर उसमें Bihar के लिए कुछ न कुछ नया जरूर होगा।
Bihar में विधायकों के लिए नीतीश सरकार जल्द ही लेगी बड़ा फैसला। इस साल Bihar के विधायकों को नीतीश सरकार खुश करने में जुट गई है। खबर है कि इस साल से विधायक निधि की राशि खर्च करने से वंचित रहे सभी माननीयों को नए वित्तीय वर्ष में इसकी अनुमति दी जा सकती है कि अब वो विधायक फंड का उपयोग अपने क्षेत्र के विकास के लिए कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि विधायक फंड में तीस करोड़ तक की राशि मिलती है। कोविड नाइन्टीन के कारण वित्तीय वर्ष दो हजार बीस इक्कीस और दो हजार इक्कीस बाईस में मुख्यमंत्री क्षेत्र विकास योजना की राशि को सरकार ने अपने अंडर में ले लिया था, ताकि इस योजना की बड़ी राशि को कोविड नाइन्टीन से बचाव और नियंत्रण के मध्य में खर्च किया जा सके। लेकिन अब विधायक निधि की राशि खर्च करने से वंचित रहे सब माननीयों को इसकी अनुमति दे दी गई है। अपने दम पर एमएलसी चुनाव लड़ेगा राजद। Bihar में एमएलसी चुनाव को लेकर के इन दिनों राजनीतिक दलों की तैयारियां जोर शोर से देखने को मिल रही है। हालांकि चुनाव आयोग की तरफ से तो अब तक इस चुनाव को लेकर कोई जानकारी साझा नहीं की गई, लेकिन राजनीतिक दलों ने अपनी अपनी तैयारियों को जरूर तेज कर दिया है। इसी बीच हाल ही में जहां भाजपा और JDU ने सीटों का ऐलान किया है, वहीं दूसरी तरफ राजद ने अकेले ही चुनावी मैदान में उतरने का निर्णय ले लिया है। इसको लेकर बीते दिन दिल्ली में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने अपना बयान जारी करते हुए कहा कि राजद अपने दम पर चुनाव लड़ेगा। एमएलसी चुनाव के संबंध में हमने यह पहले ही निर्णय ले लिया था। हालांकि इस दौरान उन्होंने ये भी कहा है कि मुझे टिकट वितरण को लेकर के फिलहाल कोई भी जानकारी नहीं है, मैं आज ही लौटा हूं। हालांकि किसको कितनी सीट दी जाएगी इस संदर्भ में पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ही तय करेंगे। तेजस्वी यादव ने विदेश से लौटते ही सरकार पर साधा निशाना। अपनी पत्नी रेचल के साथ विदेश भ्रमण कर तेजस्वी यादव अब भारत लौट आए हैं। वहीं दिल्ली लौटने के साथ ही उन्होंने सरकार पर जमकर हमला बोला। शिक्षकों को शराब पकड़वाने की जिम्मेदारी सौंपे जाने पर उन्होंने Bihar सरकार पर तंज कसा। कहा कि शिक्षकों को आखिरकार कितनी जिम्मेदारी देंगे, उनका असली काम क्या है ये तो बताइए। वो शराब पकड़वाएंगे तो क्या पुलिस शिक्षा देगी? मतलब शिक्षक अब पुलिस की भूमिका में होंगे तो वहीं पुलिस को ही पकड़वाएंगे, क्योंकि तस्करी तो बिना थाने की मिलीभगत के होती ही नहीं। तेजस्वी ने कहा कि Bihar में शिक्षा का हाल बदतर हो गया है। ऐसे में सरकार को यह सोचना चाहिए कि शिक्षकों की जो जिम्मेदारी है बच्चों का भविष्य संवारना, वो उन्हें करने दे। शिक्षक पर इतना बोझ डालना सही नहीं है। उत्तर प्रदेश में RCP Singh भी करेंगे JDU के लिए प्रचार। JDU की तरफ से उत्तर प्रदेश के मैदान पर प्रचार प्रसार करने के लिए स्टार प्रचारकों की सूची जारी कर दी गई थी, जिसमें RCP Singh का नाम भी शामिल नहीं था। लेकिन अब जो खबर निकल करके सामने आई है उसके अनुसार जनता दल यूनाइटेड ने शनिवार को यह साफ किया है कि केंद्रीय मंत्री RCP Singh उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में प्रत्याशियों के लिए वोट मांगेंगे। JDU के राष्ट्रीय महासचिव आफाक अहमद खान ने इस संबंध में एक प्रेस वक्तव्य जारी किया है। उन्होंने कहा कि आरसीपी प्रचार करेंगे या नहीं, इस बात को लेकर किसी तरह का भ्रम नहीं रखना चाहिए। मन की बात में बोले PM Modi. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज इस साल के अपने मासिक रेडियो कार्यक्रम मन की बात के पहले एपिसोड में राष्ट्र को संबोधित करते देखे गए। हर महीने के आखिरी रविवार को प्रसारित होने वाले मन की बात का ये पचासवां एपिसोड है, जिसे आकाशवाणी समाचार और मोबाइल ऐप पर सुबह साढ़े ग्यारह बजे से प्रसारित किया गया। PM Modi ने महात्मा गांधी की पुण्यतिथि, शिक्षा, कोरोना, गणतंत्र दिवस, सुभाष चंद्र बोस जयंती समेत कई विषयों पर अपने विचार रखे। बता दें कि PM Modi गांधी जी को नमन करने और श्रद्धांजलि देने के साथ ही अपने संबोधन की शुरुआत करते देखे गए। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि मुझे खुशी है कि शिक्षा के प्रकाश को जन जन तक पहुंचाने की वही जीवंत भावना भारत में आज भी कायम है।
देश भर में कोविड 19 पॉजिटिव मरीजों के मामले में गिरावट जारी। देश भर में कोविड 19 के मामलों में गिरावट देखने को मिल रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार देश भर में बीते 24 घंटे में कोविड 19 के दो दशमलव तीन चार लाख मामले सामने आए हैं। वहीं कुल मिलाकर आठ सौ तिरानवे लोगों की जान चली गई है। इस दौरान तीन लाख बावन हजार सात सौ चौरासी लोग स्वस्थ भी हो गए हैं। इतना ही नहीं, देश के कई राज्यों में भी कोविड नाइन्टीन के मामलों में लगातार गिरावट देखने को मिल रही है। दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में बीते दो सप्ताह में कोविड नाइन्टीन मामलों में एक तिहाई की कमी आई है। वहीं संक्रमण दर सात दशमलव चार एक फीसदी हो गई है। हालांकि केरल में मामले अभी भी डराने वाले हैं। यही कारण है कि केरल सरकार ने राज्य में रविवार को लॉकडाउन की घोषणा कर दी है, क्योंकि यहां बीते चौबीस घंटे में कोरोना के पचास हजार से अधिक मामले सामने आए हैं। रोहित शर्मा पर सबा करीम ने की बड़ी टिप्पणी। भारत के पूर्व विकेटकीपर बल्लेबाज सबा करीम लगातार अपने बयानों के लिए सुर्खियों में रहते हैं। एक बार फिर से उन्होंने भारत के सफेद गेंद क्रिकेट के लिए नए कप्तान रोहित शर्मा के ऊपर विवादित टिप्पणी की है। उन्होंने कहा कि रोहित शर्मा भारतीय टेस्ट टीम के कप्तान बनने लायक ही नहीं है, क्योंकि टेस्ट सीरीज से पहले वो चोटिल हो जाते हैं। आपको बता दें, विराट कोहली की टेस्ट कप्तानी छोड़ने के बाद रोहित शर्मा भारतीय टेस्ट टीम की कमान संभालने के सबसे मजबूत दावेदार है। हालांकि उन्हें के एल राहुल और जसप्रीत बुमराह से भी चुनौती मिल रही है। रोहित शर्मा को दक्षिण अफ्रीका दौरे के लिए टेस्ट टीम का उपकप्तान भी नियुक्त किया गया था, लेकिन चोट के कारण वो टेस्ट श्रृंखला से बाहर हो गए। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है प्रिया रॉय, नफीस आलम, रघुनाथ प्रसाद, ओम प्रकाश रॉय, सत्यनारायण श्री, दीपक कुमार, शंकर मुखिया, बलदेव कुमार, विजयकांत कमलेश शर्मा, संतोष हंसदा, पूनम कुमारी, योगेंद्र कुमार, अनिल यादव। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार विधान परिषद चुनाव में हम और वीआईपी को सीट ना दिए जाने पर Bihar में एनडीए पर असर पड़ेगा या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।